छिपकली अपनी पूंछ क्यों छोड़ देती है? और क्या आपको पता है कि भारत में एक ऐसा रेस्टोरेंट भी है जहां के गेस्ट इंसान नहीं बल्कि कोई और ही होते हैं। और आज आप सबसे पहली बार टाइटैनिक की एक बेहद ही रेयर Video क्लिप को देखने वाले हैं। ऐसी दिमाग को चकरा देने वाले random एंड interesting facts को जानने के लिए ट्रेमेंडस फैक्ट सीरीज का ये एपिसोड लास्ट तक जरूर देखिएगा।
Fact number 25.
मेरी बहुत सी वीडियोस में मैंने आपको अलग-अलग तरीके की राइड्स दिखाई हैं, जिसमें कभी आपको बोट पर बैठाया जाता है तो कभी रोलर कोस्टर पर। लेकिन हर एक नई Video के संग मेरे ऊपर सबसे बड़ा प्रेशर रहता है कि मैं अपनी Video को एक एक्सट्रीम लेवल पर लेके जाऊं। तो चलिए आज आपको कुछ एक्सट्रीम ही दिखाता हूं। स्वागत है आपका फ्लाई ऑफ पैसेज राइड में। दोस्तों, ये दुनिया की अभी तक की सबसे ज्यादा एडवांस राइड्स में से भी एक राइड मानी जाती है, जिसमें आपको एक वीआर बॉक्स पहनाकर अवतार की इल्यूजन भरी दुनिया में ले जाया जाता है, जहां पर आप फ्लाइंग माउंटेन, एनिमल्स और बहुत से अमेजिंग वर्चुअल क्रिएचर्स को देख सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों, इस राइड में आपको एनिमल ब्रीथिंग, वाटर वेव्स और यहां तक कि विंग्स हिलाने तक के साउंड इफेक्ट को सुनाया जाता है। और आप भी जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि इस राइड में सेवन डी technology और बेहद ही एडवांस वर्चुअल ग्राफिक technology को मिलाकर एक अलग ही लेवल की technology को भी डेवलप किया गया है, जो आपको out of the world experience भी देता है। और उसी की तर्ज पर ही इस राइड को दुनिया की सबसे ज्यादा एडवांस राइड्स में से भी एक राइड माना जाता है।
Fact number 24.
क्या आपको पता है कि चाइना के हार्बिन में हर साल विंटर सीजन में the international ice and snow festival भी सेलिब्रेट किया जाता है। दरअसल दोस्तों, इस फेस्टिवल के तहत चाइना के हार्बिन में बहुत बड़े एरिया में कुछ इस तरीके के आइस स्कल्पचर्स को बनाकर तैयार किया जाता है, जहां पर हर एक बिल्डिंग, चीज और यहां तक कि स्टेयर्स को भी आइस मोल्ड करते करते बेहद ही खूबसूरत तरीके से बनाया जाता है। और आप भी जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि इन आइस बिल्डिंग्स को इतना ज्यादा बड़ा बनाया जाता है कि आप इनके अंदर जाकर भी इनको विजिट कर सकते हैं। साथ ही इन आर्टिफिशियल बिल्डिंग्स को और ज्यादा खूबसूरत बनाने के लिए यहां पर अलग-अलग तरीके की लाइट्स को भी यूज किया जाता है। और उसी की तर्ज पर ही दोस्तों, ये पूरी दुनिया का सबसे बड़ा और खूबसूरत आइस एंड स्नो फेस्टिवल भी माना जाता है।
Fact number 23.
आपने अपनी लाइफ में डम शराज तो जरूर खेला होगा। बेसिकली इस गेम में अपनी बात को सिर्फ इशारों के थ्रू ही दूसरे को समझाया जाता है। लेकिन क्या आपको पता है कि इसी चीज को बहुत ज्यादा सीरियसली लेते हुए भी मुंबई में एक बेहद ही यूनिक रेस्टोरेंट को भी खोला गया है। दोस्तों, इस रेस्टोरेंट का नाम मिर्ची एंड माइम है और आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि इस रेस्टोरेंट का कोई भी एम्प्लॉय किसी दूसरे एम्प्लॉय और यहां तक कि कस्टमर से भी बात नहीं करता है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि यहां पर ऑर्डर देने के लिए भी आपको बोलना नहीं पड़ता। दरअसल दोस्तों, इस रेस्टोरेंट के मेन्यू कार्ड में हर एक डिश के नाम के साथ एक हैंड गेस्चर बना हुआ रहता है, जिसे बनाकर आप वेटर को यह समझा सकते हैं कि वास्तव में आप क्या ऑर्डर करना चाहते हैं। और यही क्वालिटी इस रेस्टोरेंट को बेहद ही यूनिक भी बनाती है। क्या इस रेस्टोरेंट में आज से पहले आप कभी भी गए हैं? कमेंट करके जरूर बताइएगा।
Fact number 22.
दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि स्कूबा डाइवर समुद्र के नीचे की डिस्कवरी करने के लिए काफी लंबे समय तक पानी के अंदर रहते हैं और इस समय के दौरान वो समुद्र में एक जगह से दूसरी जगह तक का काफी लंबी दूरी का भी ट्रेवल करते हैं। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर एक इंसान पानी के नीचे इतनी लंबी दूरी का ट्रेवल कैसे कर लेता है? तो चलिए स्कूबा डाइवर के भी उस सीक्रेट को आज आपके सामने खोल ही देते हैं। दरअसल दोस्तों, बहुत से स्कूबा डाइवर्स के द्वारा साल 2018 में मैक्सिको की सू ब्लू कंपनी के द्वारा बनाया गया shark mix under water scooter का यूज किया जाता है। दरअसल दोस्तों, इस अंडर वाटर स्कूटर में दो पावरफुल रोटर्स को लगाया जाता है। जैसे ही इसको चलाने वाला व्यक्ति मोटर्स को ऑन करता है, ये रोटर्स बहुत तेजी के साथ घूमकर आपको पानी में कुछ इस तरीके से पुश करके आगे बढ़ाना शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से स्कूबा डाइवर पानी के नीचे बहुत लंबी दूरी तक का भी ट्रेवल बेहद ही आसानी से कर सकते हैं। तो फाइनली अब आप स्कूबा डाइवर के उस सीक्रेट को भी जानते हैं।
Fact number 21.
क्या आपको बताया कि पेरिस की डीएस ऑटोमोबाइल कंपनी के द्वारा एक ऐसी कार को इन्वेंट किया गया है जिसको वो कंपनी साल 2035 में मार्केट में उतारेगी। लेकिन अगर आप इस चैनल पर आए हैं तो हम इसी साल आपको उस कार के दर्शन जरूर कराएंगे। मिली इस दुनिया की सबसे पहली टू डिफरेंट साइड्स कार से। दोस्तों, इस कार का नाम एक्स ई टेंस है और इस कार को कुछ इस तरीके से डेवलप किया गया है कि मानो दो अलग-अलग कारों को एक ही कार में जोड़कर बना दिया गया हो, जहां पर ड्राइवर के बगल में बैठने वाले व्यक्ति को एक अलग ही कवर्ड ग्लास चेंबर में बैठाया जाता है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि दोस्तों इस पूरे ही कार के फ्लोर को ट्रांसपेरेंट भी बनाया गया है, जिससे जैसे ही आप इस कार में बैठे हैं आपको आपके नीचे का व्यू कुछ इस तरीके से बेहद ही अमेजिंग दिखने लगता है। हालांकि इस पूरे ही कार का कॉन्सेप्ट स्कूटर में लगी हुई साइड कार के कॉन्सेप्ट से काफी ज्यादा मिलता जुलता है। अब साल 2035 में ये कार सक्सेसफुल होगी या नहीं ये तो समय ही बताएगा, लेकिन इस पूरी कार का कॉन्सेप्ट अपने आप में अजीब जरूर है।
Fact number 20.
दोस्तों, आपने टाइटैनिक के बहुत से facts और इमेजेस तो जरूर देखी होंगी, लेकिन क्या आपने टाइटैनिक के डिपार्चर की रेयर video क्लिप को देखा है? दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन पर आपको जो video क्लिप दिख रही है उसको 10 अप्रैल 1912 को शूट किया गया था, जिसमें आप बेहद ही साफ तौर पर यह देख सकते हैं कि डिपार्चर के वक्त टाइटैनिक में कितनी बड़ी तादाद में लोग मौजूद थे। और आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि अभी अभी आपने जो video क्लिप देखी है उसको टाइटैनिक की सबसे ज्यादा रेयर video क्लिप्स में से भी एक video क्लिप माना जाता है।
Fact number 19.
किसी भी इंसान या जानवर के दिमाग को किस तरीके से कंट्रोल किया जाता है यह जानने के लिए आपको कोई भी science फिक्शनल मूवी देखने की जरूरत नहीं है। आपको सिर्फ ब्राजील के घने जंगलों में जाना है। दरअसल दोस्तों, ब्राजील के जंगलों में गए हुए बहुत से रिसर्चर्स इस बात की कंप्लेंट किया करते थे कि वहां की चींटियां बिल्कुल ही अजीब सा बिहेव करती हैं। नॉर्मली कोई भी चींटी किसी भी इंसान को देखकर अमूमन उससे दूरी बनाना पसंद करती है, लेकिन दोस्तों ब्राजील के जंगलों की चींटियां किसी भी इंसान को देखकर उसके पीछे कुछ ऐसे पड़ जाती थी कि मानो वो कोई चींटी नहीं बल्कि शेर हो। जब ये चीजें हद से ज्यादा बढ़ने लगी तो फाइनली ब्राजील के जंगलों में चींटियों पर रिसर्च की गई और उसके बाद जो रिपोर्ट सामने आई उसको जानकर आप भी हैरान जरूर हो जाएंगे। दरअसल दोस्तों, ब्राजील के जंगलों में एक बेहद ही यूनिक फंगस पाया जाता है जो अक्सर चींटियों के शरीर के ऊपर चिपककर उनके अंदर चला जाता है। यह फंगस ना सिर्फ उनके अंदर जाता है बल्कि कुछ ही दिनों में उनके ब्रेन को भी काबू में कर लेता है और उसके बाद एक चींटी ज़ॉम्बी जैसा रिएक्ट करने लगती है। साधारण शब्दों में कहा जाए दोस्तों तो शरीर तो चींटी का ही होता है, लेकिन उस समय उसके ब्रेन को वो फंगस कंट्रोल कर रहा होता है। और यही सबसे बड़ा कारण था जिसकी वजह से वो चींटियां बिल्कुल ही अलग रिएक्ट करती थी। बाद में एक रिसर्च में यह बात भी बिल्कुल तरीके से साफ हो गई कि ये फंगस आगे चलकर खुद ही चींटियों को खत्म भी कर देता है और उसी के बाद से ही इस अजीब से फंगस को ज़ॉम्बी फंगस के नाम से जाना जाता है।
Fact number 18.
क्या आपको बताया कि कैलिफ़ोर्निया की ऑल्ट वर्क नाम की कंपनी के द्वारा इस पूरी दुनिया का सबसे पहला कंफर्ट वर्क स्टेशन बनाकर तैयार किया गया है। दरअसल दोस्तों, इस वर्क स्टेशन को किसी भी इंसान की वर्क एफिशिएंसी बढ़ाने के लिए इस तरीके से डेवलप किया गया है कि आप इस वर्क स्टेशन पर बैठकर, खड़े होकर, टेढ़े होकर और यहाँ तक कि लेट कर भी काम कर सकते हैं। दरअसल दोस्तों, इस वर्क स्टेशन में बेहद ही पावरफुल हाइड्रोलिक्स का इस्तेमाल किया जाता है, जिसकी मदद से आप कुछ इस तरीके से बेहद ही आराम से लेट कर भी अपने कंप्यूटर को ऑपरेट कर सकते हैं। सिर्फ़ इतना ही नहीं, बल्कि इसमें मैग्नेटिक प्लेट्स के साथ साथ एक टाइनी कैमरे को भी लगाया गया है, जहाँ पर मैग्नेटिक प्लेट्स आपके कीबोर्ड और माउस को एक स्टेबल पोजीशन में पकड़े रहती है तो वहीं दोस्तों एक टाइनी कैमरा हर वक्त आपके आँखों के मूवमेंट को मेजर करता रहता है। और जैसे ही उसको ये लगता है कि आपको नींद या ज़्यादा थकान हो रही है तो वो अपने आप ही आपकी वर्क स्टेशन को सीधा या फिर कुछ ऐसे पर्टिकुलर एंगल पर पहुँचा देता है, जिससे आपकी वर्क एफिशिएंसी भी बढ़ जाती है। और आप ये जानकर हैरान हो जाएँगे दोस्तों कि इनिशियल स्टेज पर 80 लोगों पर इस तरीके के वर्क स्टेशन को टेस्ट किया गया था, जहाँ पर यह बात बिल्कुल साफ़ हुई कि सिर्फ़ इसी वर्क स्टेशन का यूज़ करते हुए उनकी क्रिएटिविटी और वर्क एफिशिएंसी 40 परसेंट तक बढ़ गई। तो ये technology अपने आप में amazing ज़रूर है।
Fact number 17.
क्या आपको बताया कि भारत के गुरुग्राम में इस पूरे ही देश का सबसे पहला डॉग होटल भी बनाकर तैयार किया गया है। दोस्तों, इस होटल का नाम क्रिटेरिटी है और इस होटल में स्पेशली डॉग्स के लिए स्विमिंग पूल, स्पा और अलग अलग कैटेगरी जैसे कि डीलक्स कैटेगरी, रॉयल कैटेगरी और क्रिटेरिटी कैटेगरी जैसे रूम्स भी अवेलेबल हैं। सिर्फ़ इतना ही नहीं, बल्कि यहाँ पर डॉग्स को टाइम टू टाइम अलग अलग स्पोर्ट्स खिलाने के साथ साथ मूवीज़ और यहाँ तक कि कस्टमाइज फ़ूड भी सर्व किया जाता है। और आप भी जानकर हैरान हो जाएँगे दोस्तों कि यहाँ पर डॉग्स को बेहद ही सॉफ्ट वेलवेट के बेड पर सुलाया जाता है। और इसी के बाद से यह भारत का सबसे पहला ऐसा होटल भी बन गया है जिसको स्पेशली डॉग्स के लिए बनाया गया है।
Fact number 16.
क्या आपको बताया कि इस दुनिया में बहुत सालों से ऐसी फुटबॉल भी खेली जा रही है जिसमें फुटबॉल कोई प्लेयर नहीं, बल्कि रोबोट्स खेलते हैं। बेसिकली दोस्तों, इसमें फ़ील्ड के बाहर एक ऑपरेटर लैपटॉप लेकर बैठा रहता है जो कि एक रोबोट को कंट्रोल करते हुए उससे गेम को खिलवाता है। लेकिन ये चीज़ अब पुरानी हो चुकी है, क्योंकि साल 2019 में जापान के द्वारा सबसे पहली बार ऐसे रोबोट्स को डेवलप किया गया है, जिसमें बेहद ही एडवांस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और सेंसर्स के साथ साथ फुटबॉल के सारे ही रूल्स को फ़ीड किया जाता है, जिसके बाद वो रोबोट सिर्फ़ अपने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ करते हुए खुद से ही फुटबॉल खेल सकते हैं। हालाँकि एक बहुत बड़ा चांस था जो कि जापान के द्वारा साल 2019 में लिया गया, लेकिन आप ये जानकर हैरान हो जाएँगे दोस्तों कि इस तरीके के रोबोट्स ने ना सिर्फ़ स्पोर्ट्स को खेला है, बल्कि इस पूरे ही टूर्नामेंट में एक सिंगल गलती भी नहीं की। जिसके बाद जापान ने यह बात बिल्कुल साफ़ कर दी कि वे आगे आने वाले समय में कुछ इस तरीके के रोबोट्स भी बनाएँगे जो ना सिर्फ़ फुटबॉल बल्कि अलग अलग तरीके के स्पोर्ट्स भी खुद से ही खेल सकेंगे।
Fact number 15.
जैसा कि हम सभी जानते हैं कि इस दुनिया में बहुत सी ऐसी जगह हैं जहाँ पर ड्रोन्स को फ्लाई करना लीगल नहीं माना जाता। अब इनिशियल स्टेज पर इस तरीके के ड्रोन्स को पकड़ने के लिए ड्रोन कैचर का यूज़ किया जाता था। बेसिकली ये एक मैकेनिज्म होता है जिसको जैसे ही आप ड्रोन की तरफ़ पॉइंट करके शूट करते हैं, इसके अंदर से एक नेट निकलता है जो कि ड्रोन को पकड़कर ज़मीन पर गिरा देता है। तो उस सिचुएशन में ड्रोन तो टूट ही जाया करता था, लेकिन उस ड्रोन ने क्या रिकॉर्ड किया और क्या नहीं, ये सारा डेटा भी खत्म हो जाया करता था। तो आखिर इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है क्या। दरअसल दोस्तों, बहुत ही कम लोगों को यह मालूम होगा, लेकिन आजकल ड्रोन्स को पकड़ने के लिए ड्रोन डिफ्यूजिंग मैकेनिज्म का यूज किया जाता है, जो सिर्फ फ्रीक्वेंसी में चेंज लाकर ही ड्रोन को कुछ इस तरीके से जमीन पर लैंड करा देता है। दरअसल दोस्तों, इस मैकेनिज्म में अलग-अलग तरीके की हाई फ्रीक्वेंसी को यूज किया जाता है। जैसे ही कोई भी इंसान इस मैकेनिज्म को ड्रोन की तरफ पॉइंट करता है, ये ड्रोन की करंट फ्रीक्वेंसी को स्कैन करके अपनी फ्रीक्वेंसी को ड्रोन की फ्रीक्वेंसी से मैच करा देता है और उसके बाद ये ड्रोन को ये कमांड देता है कि उसको उसी समय पर और उसी लोकेशन पर लैंड करना है, जिसके बाद ड्रोन बिना किसी डैमेज के बेहद ही आसानी से जमीन पर लैंड कर जाता है। और उसके बाद आप ये देख सकते हैं कि उस ड्रोन ने वास्तव में क्या-क्या रिकॉर्ड कर रखा है।
Fact number 14,
जैसा कि हम सभी जानते हैं कि साइंटिस्ट काफी लंबे समय से किसी भी इंसान के हुबहू क्लोन बनाने का भी ट्राई कर रहे हैं। हालांकि साइंटिस्ट को अभी ऐसा करने में काफी लंबा समय भी लग सकता है, लेकिन क्या आपको पता है कि अभी हाल ही में सैमसंग के द्वारा कुछ ऐसा इंट्रोड्यूस किया गया है जिसको जानकर आपके भी होश जरूर उड़ जाएंगे। दरअसल दोस्तों, सैमसंग के द्वारा इस पूरी दुनिया में सबसे पहली बार एआई पावर्ड अवतार technology का यूज किया गया है, जिसको उन्होंने नियोन का नाम भी दिया है। दरअसल दोस्तों, इस technology में आपको एक बेहद ही एडवांस रूम के अंदर खड़ा किया जाता है, जहां पर आपके आसपास लगे हुए सेंसर्स ना सिर्फ आपके बॉडी स्ट्रक्चर को स्कैन करते हैं, बल्कि साथ ही साथ वो आपके ब्रेन को भी स्कैन करना शुरू कर देते हैं, और जिसके बाद वो कुछ ही मिनटों में आपका एक एआई पावर्ड अवतार भी क्रिएट कर देते हैं। साफ शब्दों में अगर समझा जाए दोस्तों, तो ये आपका एक डिजिटल क्लोन होता है जो देखने में भी आपके जैसा ही होगा, सोचने में भी आपके जैसा ही होगा और काम करने में भी आपके जैसा ही होगा। और आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि ये technology इतनी ज्यादा एडवांस है कि ना सिर्फ आपके बॉडी स्ट्रक्चर को ही कॉपी करती है, बल्कि आप किस सिचुएशन में क्या सोच सकते हैं इस तक को एनालाइज करके उस डिजिटल अवतार में डाल देती है। कंपनी का दावा है दोस्तों कि इस तरीके से तैयार किए गए डिजिटल अवतार को अगर टीवी स्क्रीन पर किसी को दिखाया जाएगा तो वो ये कभी भी नहीं बता सकता है कि ये वास्तव में एक अवतार है या फिर हकीकत का कोई इंसान। और अभी हाल ही में सैमसंग के द्वारा इसी technology को यूज करते हुए पूरी दुनिया के सामने छह अवतार्स को भी लाया गया था, जो म्यूजिक बजाने से लेकर योगा सिखाने तक के सारे ही काम ठीक वैसे ही करते हैं जैसे कि उस अवतार का रियल इंसान करता।
Fact number 13,
आज अगर हमारे जरा सी भी चोट लग जाती है तो हम उसके ऊपर तुरंत ही ऑइंटमेंट या फिर बैंडेड लगा लेते हैं, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि इन चीजों की इन्वेंशन से पहले खून को रोकने के लिए इंसान किस चीज का इस्तेमाल किया करता था? दरअसल दोस्तों, बहुत ही कम लोगों को यह मालूम है, लेकिन उस समय खून का थक्का जमाने के लिए मकड़ी के जाले का प्रयोग किया जाता था। दरअसल दोस्तों, मकड़ी के जाले में विटामिन के होता है जो कि खून का थक्का जमाने में सहायता प्रदान करता है, और इसीलिए किसी भी ऑइंटमेंट के आविष्कार से पहले लोग मकड़ी के जाले का इस्तेमाल किया करते थे।
Fact number 12,
क्या आपको बताया कि बर्लिन की नेबुलाइट कंपनी के द्वारा बेहद ही अमेजिंग ग्लोइंग जैकेट्स को भी बनाकर तैयार किया जाता है। दरअसल दोस्तों, इस अमेजिंग जैकेट्स को बेहद ही अमेजिंग फैब्रिक और अलग-अलग रॉक्स के पाउडर का यूज करते हुए बनाया जाता है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि दोस्तों इसमें लाइट और साउंड डिटेक्शन technology का भी यूज किया जाता है, जिसके थ्रू ये अलग-अलग लाइट्स और अलग-अलग म्यूजिक के अकॉर्डिंग कुछ इस तरीके से अलग-अलग पैटर्न्स में लाइट को इमिट करना शुरू कर देती है। और आप भी जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि बर्लिन में इस तरीके की जैकेट्स की काफी ज्यादा डिमांड भी रहती है। क्या इस fact से पहले आपने इस जैकेट को कहीं पर भी देखा था? कमेंट करके जरूर बताइएगा।
Fact number 11,
क्या आपको बताया कि चाइना के नाम इस पूरी दुनिया का सबसे ज्यादा हैवी स्टील्ड वायर ब्रिज, जिसका कि वजन छियालीस हजार टन था, उसको 90 डिग्री रोटेट करने का भी वर्ल्ड रिकॉर्ड हासिल है। लेकिन आखिर इतने बड़े ब्रिज को रोटेट करने की क्या जरूरत पड़ी? दरअसल दोस्तों, इस ब्रिज को एक बिजी रेलवे ट्रैक के ऊपर बनाया जाना था, लेकिन उस सिचुएशन में अगर इस ब्रिज का निर्माण रेलवे ट्रैक के ऊपर ही किया जाता तो उस बिजी रेलवे ट्रैक को बंद करना पड़ता, जिसकी वजह से गवर्नमेंट को काफी बड़ा नुकसान हो सकता था और इसीलिए उन्होंने इस ब्रिज को रेलवे ट्रैक के पैरेलल बनाया। और इसके बाद कुछ इस तरीके से महज एक घंटे के अंदर ही वो इसको सही डायरेक्शन में ले आए और उसी के बाद से ही चाइना के नाम इस पूरी दुनिया के सबसे बड़े ब्रिज को रोटेट करने का भी वर्ल्ड रिकॉर्ड हासिल है।
Fact number 10,
दोस्तों, पिछली video में मैंने आपको एक रियलिस्टिक एलिगेटर केक को दिखाया था, लेकिन क्या आपको पता है कि इसी चीज को पीछे छोड़ते हुए अभी हाल ही में यूएसए में 6 फीट लंबा एक बेहद ही रियलिस्टिक डायनासोर केक को भी बनाकर तैयार किया गया है। और आप भी जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि इस पूरे ही केक को चॉकलेट से कवर करने के बाद इसको रियलिस्टिक बनाने के लिए इसके ऊपर रियल स्किन इफेक्ट देने के लिए छोटे-छोटे राउंड शेप इफेक्ट्स को बनाकर तैयार किया गया है, जो कि इसको देखने में बेहद ही रियलिस्टिक भी बनाता है। और उसी के बाद से ये दुनिया के सबसे ज्यादा रियलिस्टिक केक्स में से भी एक केक माना जाता है।
Fact number 9,
Sachin Tendulkar का नाम कौन नहीं जानता, लेकिन क्या आपको पता है कि सचिन तेंदुलकर ने इंडियन क्रिकेट टीम में डेब्यू करने से पहले पाकिस्तान क्रिकेट टीम के लिए एक मैच में फील्डिंग भी की थी। दरअसल दोस्तों, सचिन ने अपनी biography playing it my way में इस घटना का जिक्र भी किया है, जहां पर उन्होंने यह बताया कि 20 जनवरी साल उन्नीस सौ सत्तासी को इंडिया और पाकिस्तान के बीच मुंबई में एक फ्रेंडली मैच खेला जाना था, जिसमें पाकिस्तान के दो सीनियर खिलाड़ी जावेद मियांदाद और अब्दुल कादिर रेस्ट लेने के लिए होटल चले गए थे। प्लेयर्स की कमी होने की वजह से सचिन ने as a subsidiary fielder 25 minute तक फील्ड में पाकिस्तान की तरफ से फील्डिंग भी की थी। और उसके दो साल के बाद यानी कि सन 1989 में उन्होंने इंडियन क्रिकेट टीम में अपना डेब्यू किया था। क्या सचिन का ये रेयर फैक्ट आप पहले से ही जानते थे? कमेंट करके जरूर बताइएगा।
Fact number 8,
जैसा कि हम सभी जानते हैं कि आजकल यूथ में गेमिंग बहुत ज्यादा पॉपुलर होती जा रही है, लेकिन इसके साथ ही दो सबसे बड़ी प्रॉब्लम्स भी हमारे सामने खड़ी होती हैं। पहला तो ज्यादा लंबे समय तक गेम खेलने से हमारी आंखें कमजोर होने लगती हैं, तो वहीं दूसरा अच्छी साउंड क्वालिटी के चक्कर में हम हमारे आसपास बैठे हुए लोगों को भी काफी ज्यादा परेशान कर देते हैं। तो वहीं दोस्तों, क्या आपको पता है कि इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हुए अभी हाल ही में म्यूट्रिक्स नाम की कंपनी के द्वारा दुनिया का सबसे पहला ultra thin smart gaming glasses को बनाकर तैयार किया गया है। दोस्तों, इस अमेजिंग ग्लासेस का नाम जीबी थर्टी है और आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि इसमें एंटी ब्लू लाइट लेंसेज का यूज किया गया है, जिसकी वजह से आप घंटों तक मोबाइल या फिर पीसी में गेम को बिना अपनी आंखों पर कोई भी इफेक्ट डाले खेल सकते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि दोस्तों इसमें बेहद ही एडवांस बोन कंडक्शन technology का भी यूज किया जाता है, जिसके थ्रू ये साउंड्स को वेव फॉर्म में आपके मिडिल ईयर तक पहुंचा देता है और उसके बाद आपका मिडिल ईयर दोबारा से ही उसको आवाज में कन्वर्ट कर देता है, जिसकी वजह से आपके पास बैठा हुआ इंसान कभी भी डिस्टर्ब नहीं होता। और आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि आप इन ग्लासेस से अपने स्मार्टफोन को भी कनेक्ट कर सकते हैं, जिसके थ्रू आप म्यूजिक, कॉल्स, मूवीज इन सारी चीजों का मजा भी ले सकते हैं। कंपनी का दावा है दोस्तों कि एक सिंगल चार्ज के बाद इस स्मार्ट ग्लासेस को 15 घंटों तक लगातार यूज कर सकते हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि आगे आने वाले समय में प्रो गेमर्स के पास आपको कुछ इस तरीके के ग्लासेस भी देखने को मिल सकते हैं।
Fact number 7.
हम जहां पर भी रहते हैं हमें हमारी डेली यूजेस की चीजों की आवश्यकता रहती है और यही सारी सिचुएशन आईएसएस में काम करने वाले एस्ट्रोनॉट्स के साथ भी होती है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि नासा के द्वारा कोई भी नॉन टेक्निकल चीज को खराब या फिर टूट जाने की सिचुएशन में अर्थ से आईएसएस तक कैसे भेजा जाता है? दरअसल दोस्तों सिचुएशन में नासा के द्वारा उस चीज को इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में ईमेल कर दिया जाता है। I know बहुत से लोग बोलेंगे कि भाई चीजों को ईमेल कैसे कर सकते हैं। दरअसल दोस्तों नासा के द्वारा प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस बात को बताया गया था कि उन्होंने आईएसएस में बेहद ही एडवांस थ्री प्रिंटर को इंस्टॉल किया हुआ है, जिसके थ्रू छोटी मोटी नॉन टेक्निकल चीजों के स्ट्रक्चर को आईएसएस में ईमेल कर दिया जाता है, जिसके बाद वो उसको थ्री प्रिंटिंग के थ्रू आईएसएस में बनाकर तैयार कर लेते हैं।
Fact number 6.
क्या आपको पता है कि इस दुनिया में क्लाइनोमेनिया नाम का बेहद ही रेयर मेडिकल और साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर भी मौजूद है, जहां पर दोस्तों किसी भी इंसान को किसी चीज से नहीं बल्कि अपने बेड से एडिक्शन होती है और वो इंसान हर वो संभव कोशिश करता है जिसकी वजह से वो बेड से ना उठे। दरअसल दोस्तों इस डिसऑर्डर में हमारा ब्रेन कुछ इस तरीके से काम करने लगता है कि कोई भी इंसान तब तक बेड से नहीं उठता है जब तक कि कोई बहुत बड़ी इमरजेंसी ना आ गई हो। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि बेड से उठने के चंद ही मिनटों के बाद उसको कुछ ऐसी घबराहट भी होती है जहां पर उसका मन करता है कि तुरंत ही उसको वापस से बेड पर लेट जाना चाहिए। और आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि ये साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर इतना ज्यादा रेयर है कि आज तक मेडिकल science पर भी इस बीमारी का पूरी तरीके से इलाज अवेलेबल नहीं है।
Fact number 5.
चाइनीज कुछ भी खा सकते हैं और इस बात को मैं आज से ही नहीं बल्कि काफी पहले से ही अपनी वीडियोस के थ्रू प्रूव करता हुआ भी आ रहा हूं। तो वहीं दोस्तों अगर मैं इस शॉकिंग फैक्ट को कवर ना करता तो लगभग ये नाइंसाफी होती। क्या आपको पता है कि अभी हाल ही में साल 2020 में चाइना के नांगजियांग शहर में रहने वाली 23 वर्ष की लड़की शाओ यी के सिर में अक्सर बहुत तेज दर्द होता रहता था और उसके बाद जब इस चीज की टेस्टिंग की गई और उसका जो रिजल्ट सामने आया वो अपने आप में बहुत ज्यादा शॉकिंग जरूर था। दरअसल दोस्तों डॉक्टर्स ने उसकी रिपोर्ट को देखकर यह बताया कि उसके सिर में 6 इंच लंबा एक कीड़ा पाया गया है और वो भी जिंदा। दरअसल दोस्तों ये कीड़ा कच्चा मांस खाने की वजह से उसके सिर में पहुंच गया था। हालांकि ट्रीटमेंट के बाद इस कीड़े को उसके ब्रेन से निकाल लिया गया, लेकिन सवाल तो सबसे बड़ा यही है कि आखिर ये लोग कब सुधरेंगे।
Fact number 4.
क्या आपको बताया कि नासा, एलॉन मस्क और टॉम क्रूज के द्वारा इस पूरी दुनिया की सबसे पहली ऐसी मूवी को बनाकर तैयार किया जा रहा है जिसकी शूटिंग स्पेस में की जाएगी। दरअसल दोस्तों ये एक एक्शन मूवी होगी जिसकी शूटिंग स्पेस में मौजूद इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में की जाएगी और अर्थ से आईएसएस तक एक्टर्स और शूटिंग एपरेटस को ले जाने के लिए एलॉन मस्क के द्वारा बनाए गए स्पेस एक्स ड्रैगन का यूज किया जाएगा। ये एक बेहद ही एडवांस कैप्सूल होता है जिसको मैं अपनी पिछली वीडियोस में भी कवर कर चुका हूं। तो आप ये कह सकते हैं कि आगे आने वाले समय में आपको एक ऐसी मूवी भी देखने को मिलेगी जिसकी शूटिंग हकीकत में स्पेस में की गई होगी।
Fact number 3.
दोस्तों आजकल हमें जिस भी कंपनी की सर्विसेज चाहिए होती है हम उसी कंपनी के सिम कार्ड को अपने फोन में डालकर उसकी सर्विसेज को यूज करना शुरू कर देते हैं। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि इस दुनिया में सबसे पहली बार सिम कार्ड को कब और किसके द्वारा इन्वेंट किया गया था? दरअसल दोस्तों सिम कार्ड को सबसे पहली बार साल 1991 में जर्मन कंपनी गिस्की एंड डिवरिएंट के द्वारा रेडियो निंजा नाम की वायरलेस नेटवर्क ऑपरेटर कंपनी के लिए डेवलप किया गया था।
Fact number 2.
दोस्तों ये वाला फैक्ट करंट अफेयर की तर्ज पर है। क्या आपको पता है कि अभी हाल ही में रविन्द्रनाथ टैगोर जी की एक जयंती पर इजराइल का यह कहना है दोस्तों कि टैगोर जी ने मानव समुदाय के जीवन में अनमोल योगदान दिया है और उसी की तर्ज पर ही उन्होंने अपने तेल अवीव में एक स्ट्रीट के नाम को बदलकर टैगोर जी के नाम पर रख दिया है। सच में गर्व होता है भारतीय होने पर।
Fact number one.
छिपकली अपनी पूंछ क्यों छोड़ देती है? दरअसल दोस्तों, नेचर ने हर एक जीव को अपनी जान को बचाने के लिए कुछ स्पेशल क्वालिटीज दी हैं और छिपकली का पूंछ छोड़ना उन्हीं क्वालिटीज में से भी एक क्वालिटी माना जाता है। दरअसल दोस्तों, छिपकली में यह क्षमता होती है कि जब भी उसको यह लगता है कि कोई भी शत्रु या फिर दूसरा जीव उसको पकड़कर खत्म कर देगा तो उस सिचुएशन में अपनी जान को बचाने के लिए छिपकली अपनी पूंछ को छोड़ देती है, जिसकी वजह से दूसरे जीव को एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है। दरअसल दोस्तों, जैसे छिपकली अपनी पूंछ को छोड़ती है, वो पूंछ एक जगह पर गिरने के बाद कुछ देर तक छटपटाती रहती है, जिसकी वजह से उसके शत्रु या फिर दूसरे जीव को यह लगता है कि उसका असली टारगेट छिपकली नहीं बल्कि वो छटपटाती हुई पूंछ है, जिसकी वजह से वो जीव तुरंत ही छिपकली की पूंछ को पकड़ने के लिए भागता है और उसी सिचुएशन के बीच में छिपकली अपनी जान बचाकर उस जीव से दूर चली जाती है। दरअसल दोस्तों, छिपकली की पूंछ और रीढ़ की हड्डी के बीच का जोड़ बहुत ज्यादा कमजोर होता है, इसीलिए थोड़ा सा दबाव पड़ने या फिर छिपकली अपनी मर्जी से ही अपनी पूंछ को छोड़ सकती है। दरअसल दोस्तों, आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि छिपकली की पूंछ में ना ही ब्लड वेसल्स होती हैं और ना ही हड्डियां होती हैं। इन सभी चीजों की जगह पर उसकी पूंछ में कॉर्टिलेज से बनी हुई एक नली होती है जो कि उसकी पूंछ को सही आकार देती है। और यही सबसे बड़ा कारण है दोस्तों जिसकी वजह से छिपकली को पूंछ छोड़ने के दौरान जरा सा भी दर्द नहीं होता। साथ ही साथ दोस्तों, एक बार पूंछ छोड़ने के बाद छिपकली की कुछ ही समय में दोबारा से ही पूंछ डेवलप होना शुरू हो जाती है और देखते ही देखते कुछ ही समय में छिपकली की पूंछ दोबारा से ही पूरी तरीके से डेवलप हो जाती है। हालांकि ये नई पूंछ की लेंथ पिछली वाली पूंछ की लेंथ से कुछ कम होती है। I hope दोस्तों आज की video आपको नॉलेजेबल लगी होगी। अगर आपको ये video पसंद आई तो इस video को दिल खोलकर लाइक कीजिएगा। किसी ने खूबी कहा है कि प्यारो ज्ञान जितना ज्यादा बांटा जाए उतना ही कम है, तो इस video को दिल खोलकर शेयर भी जरूर कीजिएगा। इतने सारे फैक्टों में से कौन सा ऐसा फैक्ट है जो आपको सबसे ज्यादा amazing लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। एक और फ्रेश कमाल video में आप सभी से दोबारा मुलाकात होगी दोस्तों। जय हिंद।